Guys, welcome to everyone. आज मैं Thakur GirjaMunesh Aryan आप सभी से एक नए टॉपिक पे बात करना चाहूँगा। वो टॉपिक बहुत ही यूनिक और अलग है। वो टॉपिक है who am आई, मैं कौन हूँ, हम कौन हैं। क्या हम इस रियलिटी को कभी जान पाते हैं कि हम कौन हैं? सच क्या है, हम क्यों बने हैं? फिर हम लोग, हमारी एक अलग पर्सनालिटी होती है, सबके अंदर कुछ ना कुछ भिन्नताएं होती हैं, सबके अंदर कुछ ना कुछ योग्यताएं होती हैं, सबके अंदर कुछ ना कुछ अद्भुत और अनोखी चीज़ें होती हैं, अनोखे गुण होते हैं। वो आखिर क्यों होते हैं? हम जब पृथ्वी पर आए हैं तो क्यों आए हैं, उसका उद्देश्य क्या है और आखिर हम हैं कौन? ये बहुत बड़ा सवाल है। तो दोस्तों, आज मैं अपनी understanding आप लोगों के साथ शेयर करना चाहूँगा। मेरा मानना है कि हम लोग जो हैं, चाहे वो कोई सा धर्म हो, कोई सी जाति हो, कुछ भी हो, मगर कुछ तो ऐसा है जो हम लोगों के लिए एक जैसा और एक बनाए पड़ा है, एक बनाए हुआ है। आप साइंस पे तो बिलीव करते ही होंगे। साइंस में बस दो ही चीज़ों का जिक्र है, ऊर्जा और द्रव्य। तो ऊर्जा को हम बोलते हैं इंग्लिश में एनर्जी और द्रव्य को बोलते हैं सबस्टेंस या पदार्थ। तो हमारी बॉडी को अगर हम उस कैटेगरी में या उस वे से देखें, समझें, तो हमारी बॉडी क्या है? हमारी बॉडी है सबस्टेंस या पदार्थ। और हमारी बॉडी जिससे चल रही है, या हम इसे दूसरे वे में समझें, कंप्यूटर और सॉफ्टवेयर के वे में। कंप्यूटर क्या है? कंप्यूटर एक हार्डवेयर है और हार्डवेयर को चलाने वाला क्या है? सॉफ्टवेयर। अगर उसमें से सॉफ्टवेयर निकाल दिया जाए तो हार्डवेयर बेकार हो जाता है, कंप्यूटर बेकार हो जाता है। ऐसे ही ये बॉडी हमारी जो है वो हार्डवेयर की तरह है, और अगर इसके अंदर जो एनर्जी है इसे हम निकाल दें तो ये भी एक हार्डवेयर की तरह ही रह जाएगी, बेकार हो जाती है, जिसे हम लास्ट में बोलते हैं मृत्यु। मगर सवाल उठता है कि वो एनर्जी क्या है। मैं तो ये मानता हूँ कि वो ही एक ऐसी एनर्जी है, ऊर्जा है, जिससे ये पृथ्वी, आकाश, नदियाँ, समुद्र सब कुछ टिका हुआ है। कोई ना कोई ऊर्जा तो है जो हम लोगों के लिए प्रॉपर टाइम सब जगह सारी चीज़ें प्रोवाइड करती है। समय से धूप निकलना, और हमें दिखता तो हम जहाँ पे रहते हैं क्या हमें हवा दिखती है, मगर महसूस होती है। रियलिटी क्या है? रियलिटी है कि वो है।
सच और झूठ में थोड़ा सा अंतर होता है, मैं आप, आपको वो बताना चाहूँ। जैसे हम मान लो आग के लिए ले लो, अगर आग में हम हाथ डालेंगे तब भी आग वो हाथ जलेगा ही, और अगर दूसरा हाथ डालेगा तब भी हाथ जलेगा ही। तो वो तो एक सत्य है। अब क्या है, कुछ लोगों को के मन में, दिमाग में, मस्तिष्क में वो बातें बैठ जाती हैं या वो उसके अंदर उनकी प्रोग्रामिंग की जाती है, हो गई होती है कि ये एक सच है। रियल में वो सच नहीं होता है। तो पहले तो ये है कि हम लोगों को समझदार बनना पड़ेगा, हमें ये समझना चाहिए कि सच क्या है। सच का आप समझ चुके हैं। जैसे अभी हम यहाँ बैठे हैं, यहाँ वायु है ना, अगर नहीं होती तो हम सांस नहीं ले रहे होते, तो क्या हमें हवा दिख रही है? नहीं, मगर है, ये एक रियलिटी है। यही एक रियलिटी है कि हम लोग सब जो भी हैं तो किसी ना किसी एनर्जी या ऊर्जा के थ्रू चल रहे हैं। अगर वो एनर्जी हमारे अंदर से निकल जाती है तो ये हमारी बॉडी उस हार्डवेयर या उस जो जिसमें सॉफ्टवेयर नहीं होता है उस कंप्यूटर के जैसा, निकालने के बाद फिर उसकी कोई वैल्यू नहीं रह जाती है, वो क्रैश हो जाता है। यही हमारे लोगों के साथ भी होता है। तो वो एनर्जी जो है, जो इस ब्रह्मांड को चला रही है, वो ऊर्जा इन नदियों के जो समुद्र में जल बह रहा है, नदियों का जल बह रहा है, उसको बहा रही है, धूप निकल रही है, हवा चल रही है और बहुत सी नेचुरल घटनाएं हो रही हैं। तो वही एक एनर्जी है जो हम सब में है, हर कण कण में है, पूरे ब्रह्मांड में फैली पड़ी है। और उस एनर्जी को आप ईश्वर का नाम दो, आप गॉड का नाम दो, आप अल्लाह का नाम दो, आप किसी का भी कहीं भी कैसे भी नाम दो, क्योंकि सब जगह क्या है, हम हर अपने जो ईश्वर होता है, गॉड होता है या एनर्जी होती है, आप जिसका भी नाम देना चाहो दे सकते हो, उसे हम बाहर ढूंढते रहते हैं। और रियलिटी क्या है? रियलिटी है कि वो रियल में हमारे अंदर ही है। तो दोस्तों, इसलिए मैं तो यही कहूँगा कि आप अपने आप को जानो और बस सबसे बड़ा क्वेश्चन यही रखो कि आप कौन हो, हम कौन हैं। रियलिटी में अपने आप को समझो, फिर आपको कभी भी बाहर कुछ अच्छा देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि आप सब कुछ आप ही हो और आप में ही सब कुछ है और सब कुछ में ही आप हो। तो ये सब दोनों एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। क्वेश्चंस को समझो और इसे रियलिटी, क्योंकि मैंने एक दोहा मुझे भी याद आ रहा है कि उसमें हिरन के बारे में चर्चा की गई है। कस्तूरी मृग होता है, वो कस्तूरी की तलाश में जन जंगल जंगल वन वन भटकता है, मगर लास्ट में कस्तूरी के जो सुगंध होती है वो उसके कहाँ, उसकी ही नाभि में छिपी होती है, वहीं से आ रही होती है।
तो जो एनर्जी, जो ऊर्जा हम खोज रहे हैं और बाहर देख रहे हैं वो हमारे ही अंदर है। ये तो ऐसा ही हो गया कि हमने अपना पर्स अपने जेब में रख रखा है और अपनी जेब को छोड़ के हम तमाम पूरे दुनिया की सभी जेब में देखते रहें तो क्या हमें वो पर्स मिलेगा? नहीं मिलेगा ना। तो जो चीज़ हमारे पास है वो हमारे ही लिए हमारे पास होगी, तो हम अपने पास जब सर्च करेंगे, समझेंगे, खोजेंगे तभी मिलेगी। अपनी जेब देखेंगे तभी तो पर्स मिलेगा या जो भी चीज़ रखी है हमने। तो दोस्तों, इस रियलिटी को जितनी जल्दी समझ पाओ उतना आपके लिए अच्छा रहेगा। तो आज के लिए बस इतना ही। इस क्वेश्चन पे ज़रूर ध्यान दें और कोई भी सजेशन हो तो वो हमें कमेंट के थ्रू ज़रूर बताएं और इस क्वेश्चन में जैसे भी हो मदद ज़रूर करें। Who am I, हम कौन हैं, रियल में हम कौन हैं। आपके पास जो भी सजेशन हो, जो भी आइडिया हो, कमेंट करके तुरंत बताएं। Jai_Hind_Jai_Bharat। विश्व कल्याण में ही मानव मात्र का कल्याण है। सभी खुश रहें, सभी निरोगी रहें, यही आशा और उम्मीद और विश्वास के साथ आपसे विदाई चाहता हूँ।